नमस्कार, all of you target with M R Gorsiya YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। मैं हिस्ट्री लेक्चर्स M.R.Gorsiya। आज अपन बात करेंगे इतिहास की कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो प्रतियोगी परीक्षा में अक्सर रिपीट भी होते हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण है। जो भी आगे एग्जाम है उनमें होने की पूर्ण संभावना आने की। सबसे पहले अपन देखते हैं अशोक स्तंभों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही है। तो पहला प्रश्न, नीचे चार विकल्प है, इसमें कौन सा सही है? तो एक नंबर लिखा हुआ है वे धारियां से युक्त थे। दो नंबर उनकी सतह चमकदार थी। तीन सभी स्तंभों पर अभिलेख मिलते हैं। चार स्तंभों की यष्टि एकाश्म है। तो इसमें आपके उत्तर सही वह आपके उत्तर है बी, उनकी सतह चमकदार है और स्तंभों की यष्टि लाट है वह क्या है, एकाश्म है। तो इसका सही उत्तर आपके चार नंबर। दूसरा प्रश्न है गुप्त काल का निम्न में से कौन सा मंदिर मध्य प्रदेश में अवस्थित नहीं है? तो ऐसा कौन सा है जो आपके मध्य प्रदेश में नहीं है? तो इसका सही उत्तर आपके देवगढ़ का दशावतार मंदिर है, ये आपके मध्य प्रदेश में नहीं है, उत्तर प्रदेश में स्थित है, ललितपुर उत्तर प्रदेश। बाकी सब आपके मध्य प्रदेश में। तीन नंबर प्रश्न है विश्व प्रसिद्ध माइसोन मंदिर समूह दक्षिण पूर्व एशिया के किस प्राचीन राज्य की धरोहर है? तो माइसोन मंदिर आपके कहाँ पर है? तो इसका आपके सही उत्तर है वह आपके क्या होगा, माइसोन मंदिर है वह आपके चंपा। आगे चार नंबर प्रश्न है जो शिक्षा से संबंधित कुछ कमीशन जो है और उसके बाद में गवर्नर जनरल। तो सबसे पहले आपके जो सैडलर कमीशन, सैडलर कमीशन आपको मालूम है सभी को, सैडलर है वह 1917 में आया था। तो 17 में आपके एक का क्या होगा जाएगा, चार हो जाएगा। हंटर कमीशन आपको मालूम है, हंटर कमीशन अट्ठारह में आया, तो अट्ठारह में आपके बी का हो जाएगा एक। रेले कमीशन आपके कर्जन के समय आया था, ये हो गया तीन का तीन, और वुड डिस्पेस वह आपके डलहौजी के समय। इस प्रकार अपन इसका उत्तर देखते हैं तो उत्तर इसका होगा एक नंबर। उत्तर कौन सा होगा, एक नंबर। आगे देखते हैं प्रश्न, आगे प्रश्न जो आपके हैं पाँच नंबर, निम्न में से किसने एज ऑफ कंसेक्ट बिल का विरोध किया था? तो एज ऑफ कंसेक्ट बिल है, इसका विरोध करने वाले जिनका नाम बाल गंगाधर तिलक ने विरोध किया था। आगे प्रश्न है, स्वतंत्रता संग्राम के दौरान क्रांतिकारियों द्वारा की गई हत्याओं का कालक्रम, सही क्रम आपको लिखना है। तो इसमें अपन देखते हैं छठा प्रश्न। छठे प्रश्न में सबसे पहले आपको मालूम है जो हत्या है वो अठारह में रेड की हत्या की गई। डी सबसे पहले आ रहा है, इसका मतलब आपको उत्तर तो मिल गया, उत्तर कौन सा होगा? दो। उसके बाद में आपके डी के बाद में ए आएगा, वाइली की हत्या, ए के बाद में जैक्सन की, और उसके बाद में आपके सैंडर्स की हत्या आएगा। इस प्रकार आपके उत्तर नंबर दो सही है। आगे देखते हैं, लेख है मैं नास्तिक क्यों हूँ किसके द्वारा लिखा गया? तो ये आपको पता है सबको, मैं नास्तिक क्यों हूँ ये भगत सिंह के द्वारा लिखा गया। आगे प्रश्न अपन देखते हैं, सुभाष चंद्र बोस के बारे में निम्नलिखित में से कौन से कथन सत्य हैं? सुभाष चंद्र बोस के बारे में कौन से कथन सत्य हैं? तो यहाँ पर अपन के जो कथन दिए गए हैं उसमें अपन देखते हैं, सी आर दास ने उन्हें नेशनल कॉलेज का प्राचार्य नियुक्त किया। सुभाष चंद्र ने कलकत्ता नगर निगम के मुख्य कार्यकारी अधिकारी के रूप में काम किया। कालांतर में वे कलकत्ता नगर निगम के महापौर चुने गए और उन्नीस सौ उनचालीस में उन्होंने कांग्रेस में फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किया। तो आठ नंबर क्वेश्चन का उत्तर अपन के इस ये सभी कथन है वह सही है। ऐसा प्रश्न आपके रिपीट हो सकता है, ध्यान रखना। आगे प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन के सुझाव पर दयानंद सरस्वती ने सार्वजनिक भाषणों में संस्कृत के स्थान पर हिंदी, तो इसके सुझाव दिया था केशव चंद्र सेन। आगे है, स्वराज्य पार्टी की स्थापना कब हुई थी? स्वराज्य पार्टी की स्थापना तो अपन देखते हैं यहाँ जनवरी 1923। स्वराज्य पार्टी की स्थापना कब होती? बहुत अच्छा प्रश्न है। जनवरी 1923 में मोतीलाल नेहरू और सी आर दास के द्वारा की जाती। आगे प्रश्न है, अब बहुत अच्छा प्रश्न है, निम्न में से किन अफसरों की हत्या 15 अक्टूबर अठारह सौ सत्तावन को कोटा की विद्रोही राजकीय सेना ने की थी? तो इसका आपके उत्तर है वह जो आपके अब देख लेते हैं, बहुत अच्छा प्रश्न है। जैसे यहाँ मेजर मॉरिसन यहाँ था नहीं कोटा में, ये गलत हो गया। मेजर सावर्स ये उदयपुर में था, दोनों गलत हो गए। अब ऐसे कौन से रात, सैडलर और मेजर बर्टन, बी और सी दो नंबर इसका उत्तर बिल्कुल सही। आगे देखते हैं किस समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया किसान आंदोलन को समूचे भारत में चर्चा का विषय बना दिया। तो सबको पता है कानपुर से गणेश शंकर विद्यार्थी के द्वारा जो संपादित पत्रकार था उसके माध्यम से। आगे देखते हैं तेरह नंबर, श्री वैष्णव संप्रदाय से निम्न में से कौन संबंधित है? वैष्णव संप्रदाय तो रावी विशिष्टा देवात्वाद कह सकते हैं, वैष्णववाद भी इसको अपन कह सकते हैं। तो प्रमुख रूप से आपके यहाँ पर अपन देखते हैं तो रामानुज हैं। आगे देखते हैं प्रश्न संख्या चौदह, इनमें से कौन सम्राट अकबर के दरबार में चित्रकारी के उस्ताद थे? तो अकबर के दरबार में कौन थे यहाँ पर? ख्वाजा अब्दुस समद, ख्वाजा अब्दुस समद ये उत्तर है। आगे देखते हैं अकबर ने किसको शिष्टमंडल का अंतिम नेतृत्व करने के लिए प्रताप के पास भेजा ताकि वह शांतिपूर्ण अधीनता स्वीकार कर ले? तो आपको पता है जम्मा भट्टो, टो जमा भट्टो टोडरमल। तो इसका सही उत्तर आपके क्या होगा? टोडरमल, ये बिल्कुल सही है। अपन यहाँ लिख सकते हैं जमा भट्टो, जमा भट्टो, जलाल खां, मान सिंह, भगवत दास और टोडरमल। आगे प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ गुप्त काल में रचा गया था? तो कौन सा ग्रंथ है वह गुप्त काल में आपके रचा गया था? यहाँ अपन देखते हैं तो आपके इसमें देखो स्पष्ट पड़ा है अमरकोश जो गुप्त काल में रचा गया था। प्राचीन भारत कालखंड निम्न में से मंडल कूपों का सबसे पहले उल्लेख कहाँ मिलता है? तो आप सबको मल पता है कूपों के बारे में सबसे पहले उल्लेख है वह कहाँ पर मिलता है? मौर्य काल में मिलता है यहाँ पर। आगे देखते हैं नालंदा महाविहार के संबंध में अधोलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ह्वेनसांग के अनुसार कुमार गुप्त प्रथम द्वारा महाविहार की स्थापना की गई। दूसरा, ये माना जाता है कि महाविहार बख्तियार खिलजी के द्वारा नष्ट किया गया था। तीसरा, दोनों सही है, बिल्कुल दोनों कथन है वह सत्य। आगे देखते हैं इसके बाद में शैलेंद्र वंश के किस राजा को श्रेय जाता है कि उसने कालसन मंदिर का निर्माण करवाया था? तो कालसन मंदिर का निर्माण है वह किसने करवाया था? तो यहाँ अपन देखते हैं तो ये पनकर्ण नाम का शासक था, उसने करवाया था। चार नंबर इसका उत्तर है, बहुत अच्छा सवाल है।
पांचवा, अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के दौरान निम्न विद्रोह स्थलों को विद्रोह फैलाने के अनुसार कालक्रम के सबसे पहले कहाँ फैलता है? तो यहाँ पर अपन सबसे पहले मेरठ में, उसके बाद बरेली में, उसके बाद झांसी में, उसके बाद कोटा में। तो सीधा इसका उत्तर है एक नंबर उत्तर इसका। आगे देखते हैं, ब्रिटिश शासन के दौरान रुड़की में तकनीकी महाविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? तो ये आपके दो नंबर इसका उत्तर है, अठारह सौ सैंतालीस में स्थापना हुई थी। बहुत अच्छे प्रश्न है। आगे अपन देखते हैं, हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के संस्थापक सदस्य कौन थे? तो सातवें का आपके अपन देखते हैं, तो इस चंद्रशेखर आजाद थे, सचिंद्र सान्याल थे और राम प्रसाद बिस्मिल। अरविंद घोष इसमें नहीं थे। तो इसका आपका उत्तर क्या हो जाएगा? चार नंबर हो जाएगा। आगे देखते हैं इसके बाद में, निम्न में से कौन सा कथन राजा राममोहन राय के विषय में सत्य नहीं है? ये बहुत अच्छा यहाँ ध्यान रखना पड़ता है, सब सत्य हैं या सत्य नहीं है, इनका ध्यान आपको रखना पड़ता है। तो अपन यहाँ देखते हैं राजा राममोहन राय के बारे में, तो कौन सा सत्य है? तो इसमें सबसे पहले उन्होंने the precept of Jesus the guide to peace and happiness शीर्षक से पुस्तक लिखी, ये आपके बिल्कुल है वह सत्य है। इन्होंने इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन की स्थापना की, ये गलत मिल गया, ये इस यहाँ पर सही नहीं है। इंडियन रिफॉर्म ये आपके केशव चंद्र सेन की है, तो ये आपके दो नंबर इसका उत्तर तो आ गया आपके। आगे अपन देखते हैं, इन्होंने आत्मीय सभा की स्थापना की, बिल्कुल सही है। इन्होंने फारसी में तुहफात उल मुहावदीन नाम से एक पुस्तक लिखी, ये भी आपके सही। आगे प्रश्न है, निम्न में से किसके द्वारा भारत में इंग्लैंड के प्रचलित नमूने पर आध्यात्मिक प्रशिक्षण संस्थानों की स्थापना किस, ऐसा कौन सा कमीशन उसमें ऐसा किया गया? तो ये बहुत अच्छा प्रश्न है, ये आपके वुड डिस्पेस का जो एक्ट है उसमें किया गया। आगे देखते हैं इसके बाद में दो कथन दिया गया, नीचे दो कथन में कौन सा कथन है वह, इसमें आपके ए और आर दोनों है। ए है भक्ति संतों ने आम जनता के मध्य अपनी शिक्षाओं का प्रचार करने के लिए प्रमुख क्षेत्रीय भाषाओं का प्रयोग किया। दो है दिल्ली सुल्तानों तथा मुगल शासकों ने फारसी को अपनी कार्यकालीन भाषा बनाई। तो इसका आपके उत्तर दसवें का है, ए और आर दोनों सही है और आर ए की व्याख्या करता है, ये इसका बिल्कुल सत्य उत्तर है। तो इसका आपके उत्तर हो गया दो। ग्यारह नंबर प्रश्न देखते हैं अपन।
ग्यारह नंबर प्रश्न आपके आ गया, ये आ गया, ये पढ़ा। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत के समय उदयपुर में रेजिडेंट कौन था? तो यहाँ पर आपके उदयपुर में आपके आपको मालूम है कैप्टन सावर्स था। आगे प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किस समाचार पत्र के साथ विजय सिंह पथिक का नाम जुड़ा हुआ है? तो विजय सिंह पथिक है वह राजस्थान केसरी से इनका नाम है वह जुड़ा हुआ है विजय सिंह पथिक। आगे देखते हैं इसके बाद में औरंगजेब के काल के लेखों तथा उनकी रचनाओं में कौन सा सुमेलित नहीं है? तो देखो मिर्जा मोहम्मद काजिम की आलमगीर नामा है, भीमसेन की नक्शा ए दिलकुशा है, ईश्वर दास नागर की फतुआत आलमगिरी, मोहम्मद साकी की खुलासत उल तवारित। ये इसकी उत्तर नहीं है, ये खुलासत उल तवारित खफी खां की, तो ये इसका आपके गलत हो गया, उत्तर दो आपके हो गया। आगे है शिवाजी के प्रशासन में पंडित राव द्वारा संभाले जाने वाले मामले में कौन शामिल थे? तो यहाँ पर आपके दान तथा धर्म संबंधी, वो तो सबको मालूम है, अच्छा प्रश्न था, उत्तर देने लायक है। आगे आपको सुमेलित है करना है, उसमें आपके इसमें लिखा हुआ है कौन सा सुमेलित नहीं है। तो आपके आराम बाग बाबर के द्वारा, शालीमार बाग शाहजहां के द्वारा, पिंजौर बाग औरंगजेब के द्वारा, तो निशांत बाग श्रीनगर है अकबर के द्वारा नहीं, ये इसका उत्तर है वह गलत है। आगे देखते हैं इसके बाद में यहाँ पर आपको अच्छे प्रश्न और भी हैं, इसमें आपके लिखा हुआ है निम्न में से कौन सा मुद्दा उन मांगों का हिस्सा नहीं था जो गांधी जी ने गवर्नर जनरल इरविन को भेजी थी? तो पहला सही है संपूर्ण मद निषेध, दूसरा भूमि कर में पचास परसेंट कमी, तीसरा नमक कर उन्मूलन, ये तीनों सही है, चौथा नहीं, चौथा कथन ये गलत है। आगे देखते हैं कंपनी के अधिकारी जिसकी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान कोटा में, तो कोटा में किसकी हत्या कर दी, अपन अभी पढ़ा था मेजर बर्टन की। आगे देखते हैं भरतपुर का जाट नेता जिसने शेखावटी की किसानों में, तो इसमें आपके उत्तर तो आरपीसी ने इसका उत्तर डिलीट किया, उत्तर इसका आपके देशराज है। शिवाजी के साथ पुरंदर की संधि पर हस्ताक्षर करने वाला मुगल है, तो इसमें आपके सब आपको मालूम है जयसिंह प्रथम। पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक कौन थे? पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक आपको पता है वल्लभाचार्य पुष्टि मार्ग के प्रवर्तक। किस व्यक्ति के कहने पर विजय सिंह पथिक राजस्थान में क्रांति का आयोजन करने के लिए खरवा ठाकुर गोपाल सिंह के पास आए थे? तो अच्छा प्रश्न है आपके छठा प्रश्न रास बिहारी बोस के कहने पर, बहुत अच्छा प्रश्न रिपीट हो सकता है। आगे देखते कहाँ और आर्य समाज की स्थापना हुई, तो ये आप सबको मालूम है, अठारह सौ पिचहत्तर में बम्बई में आर्य समाज की स्थापना हुई थी।
आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सी संस्कृत रचना गुप्त काल में नहीं रची गई थी? तो गुप्त काल में विक्रमांक देव चरित्र ये रचना है वह गुप्त काल में नहीं थी, ये चालुक्य वंश के समय रचित है। उस स्थान को चिन्हित कीजिए जो प्राचीन काल के दौरान विद्या का केंद्र नहीं था। तो आपको सबको मालूम विद्या का केंद्र है वह था, ये सब <coughs> सॉरी, विद्या का केंद्र कौन सा है? तो इसमें आपके चुनार विद्या का केंद्र नहीं है, अरिकमेडु नहीं है, भृगुकच्छ नहीं है, तो उत्तर क्या होगा? वल्लभी। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा आयोग शिक्षा सुधार से संबंधित नहीं है? तो ये आपको सबको मालूम है, हंटर आयोग शिक्षा है, रेले शिक्षा है, सैडलर स्टेपी ये अकाल से संबंधित। तो चार नंबर उत्तर बिल्कुल सही है। आगे देखते हैं, बंकिम चंद्र चटर्जी के बारे में कथनों पर विचार। उन्होंने बंगला संस्कृति को उत्थान हेतु बंग दर्शन नामक पत्रिका का प्रकाशन किया था और सही है। आनंद मठ के अतिरिक्त उन्होंने दुर्गेश नंदिनी और कपाल कुंडला उपन्यास भी लिखा, तो ये आपके दोनों सही है। तो इसका आपके उत्तर क्या होगा? दोनों सत्य। आगे प्रश्न है, मैं ईश्वर की पवित्र सौगंध खाकर कहता हूँ कि मैं भारत तथा उसके 48 करोड़ वासियों की स्वतंत्रता के लिए अपना अंतिम श्वास तक युद्ध करता रहूँगा। ये कथन किसका है? तो ये सुभाष चंद्र बोस का कथन है, बिल्कुल सत्य है। आगे देखते हैं, अधोलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो सुमेलित नहीं है, पहला सारनाथ चार सिंह सही है, रामपुरवा सांड सही है, लोरिया नंदनगढ़ सिंह सही है। तो संकिसा का जो है ये तीन नंबर इसमें आपके गलत है। आगे देखते हैं, निम्न में से कौन सा मुगल वास्तुकला में दोहरे गुंबद का सबसे प्रारंभिक उदाहरण माना जाता है? दोहरे गुंबद का, तो इसमें आपके हुमायूं का मकबरा। थैंक यू, धन्यवाद। अधिक से अधिक विद्यार्थियों को शेयर जरूर करें। इसी प्रकार अपन आगे और इतिहास के जो प्रश्न हैं उनको लेंगे और आपके सामने रखेंगे। प्रश्न परीक्षा में आने की बहुत संभावना है।